नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल vedic drishti पर। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभु। दोस्तों, 4 सितंबर 2023 भाद्रपद महीने के पहले सोमवार के दिन उठा लाना शिवलिंग से यह गुप्त चीज भगवान भोलेनाथ की कृपा से न केवल आपको अपने जीवन के हर कष्टों से मिल जाएगी तुरंत मुक्ति, बल्कि आपकी हर मनोकामना होगी पूरी, खुशियों से भर जाएगा आपका घर। दोस्तों, 31 अगस्त 2023 को सावन का पवित्र महीना खत्म हो चुका है और आपकी जानकारी के लिए बता दें, 1 सितंबर 2023 को भाद्रपद महीने की शुरुआत हो चुकी है। हमारे हिंदू धर्म में महीने का अपने आप को एक विशेष और खास महत्व होता है, क्योंकि इस महीने कृष्ण जन्माष्टमी भी पड़ती है और बताया जाता है कि भाद्रपद महीने में ही शुक्र ग्रह का गोचर होता है, जिसका प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव 12 की 12 राशियों पर पड़ता है। के अनुसार महीने का जो पहला सोमवार होता है, इस दिन की गई पूजा साधना क्रिया भगवान शिवजी को बहुत ही प्रसन्न करती है। मान के चलिए इस दिन अगर आप भगवान शिवजी के लिए व्रत रखते हैं तो भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा आपको मिलती है। लेकिन वेद पुराण के अनुसार अगर भाद्रपद महीने के पहले सोमवार के दिन आप व्रत नहीं रख सकते हैं और शिवलिंग से वह गुप्त चीज सही मुहूर्त पर उठाकर के ले आते हैं और अपने घर पर स्थापित कर देते हैं, जिसके बारे में लिखा हुआ है, तो इतना ही करने भर से न केवल आपको अपने जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट और समस्याओं से हाथों हाथ मुक्ति मिल जाती है, बल्कि आपकी कोई भी मनोकामना हो, मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, इस बीमारी से बहुत परेशान तो इस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे और मान के चलिए भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा सदैव आप पर बनी रहेंगी। दोस्तों, प्राचीन ग्रंथों में, वेद पुराणों में महीने का अपने आप में एक विशेष और खास महत्व बताया गया है। वैसे तो इस महीने भगवान श्री कृष्ण और भगवान विष्णु जी की आराधना की जाती है, लेकिन भाद्रपद महीने के पहले सोमवार के दिन अगर कोई व्यक्ति भगवान भोलेनाथ के लिए व्रत रख लें तो माना जाता है कि भगवान भोलेनाथ के साथ साथ उस व्यक्ति को भगवान विष्णु जी का भी आशीर्वाद मिलता है। लेकिन किसी कारणवश आप भाद्रपद महीने के पहले सोमवार के दिन व्रत नहीं रख सकते हैं और शिव पुराण के अनुसार शिवलिंग से बहुत गुप्त चीज सही मार्ग पर उठाकर के ले आते हैं और अपने घर पर स्थापित कर देते हैं, जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। इतना ही करने भर से न केवल आपके बल्कि आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा, क्योंकि दोस्तों, देवों के देव महादेव एक ऐसे देवता हैं जिनकी हर कोई भक्ति कर सकता है, चाहे वो इंसान हो, राक्षस हो या ना हो। यहाँ तक कि में लिखा हुआ है, पशु और पक्षी भी भगवान शिवजी की पूजा पाठ करते हैं।
एक बात को समझ लीजिए दोस्तों, भगवान शिव शंकर की भक्ति हर जगह हुई है और जब तक ये दुनिया कायम रहेंगी तब तक भगवान भोलेनाथ की महिमा गाई जाती रहेंगी। भगवान भोलेनाथ सिर्फ अपने भक्तों का कल्याण चाहते हैं और आपने देखा भी होगा कि भगवान भोलेनाथ के भक्तों की संख्या अन्य देवी देवताओं के भक्तों की संख्या में कई गुना ज्यादा है। और अगर आप अपने जीवन में अपनी गरीबी से बहुत परेशान हैं, आपकी दरिद्रता आपके पीछे पड़ी हुई है, आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है, आपके घर में रोज लड़ाई झगड़ा होता है, कुल मिला के तनाव और परेशानियों में आपको घेर करके रखा है, तो सिर्फ 4 सितंबर 2023 15 महीने के पहले सोमवार के दिन शिवलिंग से आपको सही मुहूर्त पर वह गुप्त चीज उठा करके लाना है और अपने घर पर स्थापित करना है, जिसके बारे में शिवपुराण में लिखा हुआ है। और इतना ही करने भर से भगवान भोलेनाथ का वो आशीर्वाद आपको मिलेगा जिसके बाद न केवल आपके जीवन में आपको सुख समृद्धि धन दौलत ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी, बल्कि आपके घर की बरकत भी होगी, आपके घर की उन्नति भी होगी। और एक बात को समझ लीजिए, भगवान शिव अगर किसी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दे तो उस व्यक्ति का साक्षात काल भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। इसीलिए दोस्तों मेरे को लास्ट तक अंत तक बिना पकाए देखिएगा, क्योंकि 4 सितंबर 2023 को बस आपको 2 4 5 मिनट का समय निकालना है और शिवलिंग से बाहर गुप्त चीज उठा करके लाना है जिसके बारे में लिखा हुआ है। और इतना ही करने भर से आपके जीवन में आप खुद एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव देखेंगे। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद सदैव आपके और आपके परिवार पर बना रहे हैं, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करे, बहुत ही आगे जाए, पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दीजिए ओम नमः शिवाय हर हर महादेव। और एक काम की जगह बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा ताकि 4 सितंबर 2023 को कोई भी ऐसा उपाय हो जो करके आप कोई भी लाभ पा सकते हैं, वो आके हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपको वीडियो लाइक करना होगा। दोस्तों आप जितने भी चीजों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, ये शिव पुराण में बता रहे हैं, ये चीजें बस आपको शिवलिंग से उठाना है और अपने घर पर स्थापित करना है। बस इस बात का ध्यान रखिएगा किस मुहूर्त पर कौन सी चीज शिवलिंग से उठा करके आपको अपने घर पर लाना है। और दोस्तों हर चीज को कहीं पर लिख लीजिए और अभी तक अपने वीडियो लाइक नहीं किया है वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए सबसे पहला उपाय जो हम आपको बता रहे वो है घर की बरकत का महाउपाय। दोस्तों मान लीजिए आपके घर पर रोज लड़ाई झगड़ा कर रहा होता है।
आपके घर के लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं, तो आपको क्या करना है, 4 सितंबर 2023 को सुबह उठिए ना ये तो ये और सफेद कपड़ा पहन लीजिए। अब सफेद रंग का क्यों कपड़ा पहनना, ये देखिए भगवान शिव जी को सफेद रंग बहुत प्रिय है। उनकी पूजा में जब भी सफेद रंग का इस्तेमाल किया जाए वो पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। 4 सितंबर को नहाने उनके पास सफेद कपड़ा पहने एक तांबे के लोटे में शुद्ध जल भर लीजिए और पूजा घर से नाग और नागिन का जोड़ा खरीद लीजिएगा। नाग नागिन का जोड़ा 50, 60, 70 रुपए का आपको आराम से मिल जाएगा। पूजा घर में बहुत आसानी से मिल जाता है। अब आपको भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है। सबसे पहले एक लोटा जल शिवलिंग पर आपको अर्पित करना है। शिवलिंग पर अर्पित कीजिए और नाग नागिन के जोड़े को शिवलिंग से छुए और अपने घर पर आइए। घर के पीछे की तरफ ध्यान रखिएगा, घर के मुख्य द्वार जो आपका है उसके आगे की तरफ नहीं है, उसके पीछे की तरफ इस नाग नागिन के जोड़े को आपको टांग देना। सिर्फ इतना भर है। आपने अगर 4 सितंबर 2023 के दिन कर लिया मान के चलिए, आपके घर पर जो भी नकारात्मक शक्तियां होंगी उनका नाश हो जाएगा, आपके घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा, जिस घर पे भी सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है उस घर की बरकत भी होती है, उस घर की उन्नति भी होती है। तो सबसे पहला उपाय तो ये हो गया। अब दूसरा प्रॉब्लम आपको इतना रहे, वहीं धन प्राप्ति का उपाय। दोस्तों मान लीजिए आपके जीवन में जो धन आता है वो बेफिजूल खर्ची में आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है। आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान हैं। आप देख रहे हैं कि आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते बंद होते चले आ रहे हैं, तो आप परेशान मत हो। ये उपाय कीजिए जो आपको हम बता रहे ना केवल आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा बल्कि धन के सारे रास्ते खुल जाएंगे और जो आपके पास धन आएगा वो रुकेगा भी, टिकेगा भी, उसमें वृद्धि होगी। आपको क्या करना है, 4 सितंबर के दिन आपको नहाना धोना, ये सफेद कपड़ा पहनना है, एक लोटा जल लेना है। आप लोगों को किसी भी पूजा करते हैं छोटा सा डमरू खरीद लेना। डमरू बड़ी आसानी से किसी भी पूजा घर में मिल जाएगा। और भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है, शिवलिंग पर एक लोटा जल अर्पित करना है। डमरू को आपको शिवलिंग से छुड़ाना है और घर पर आना है। पूजा घर पर पूजा घर के पश्चिम दिशा में स्थापित कर देना। आप ध्यान रखिएगा, प्रत्येक सोमवार को आपको किसी को थोड़ी सी धूप दिखानी है, अगरबत्ती जला दीजिएगा, इसके सामने दिया जला दीजिएगा। सिर्फ इतना उपाय आपको करना है। इतना उपाय अगर आपने कर लिया, आपके जीवन में कोई ऐसा दोस्त होगा जिसके साथ आपके पास पैसा नहीं आ रहा था, वो दोष हट जाएगा और आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। क्योंकि डमरू भगवान भोलेनाथ का सबसे प्रिय यंत्र है और शिवपुराण के अनुसार बहादुर 15।
महीने के पहले सोमवार के दिन कोई भी व्यक्ति ये उपाय कर ले, उस व्यक्ति के जीवन उसको फिर धन की कमी नहीं होती है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, अभी तक अपने वीडियो लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तीसरा उपाय हम आपको बता रहे हैं, या उपाय करने के बाद आपके जीवन में मान के चलिए कभी भी आप बीमार नहीं पड़ेंगे। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा, रुद्राक्ष की माला होती है वो बहुत ही पवित्र होती है और रुद्राक्ष जो है वो भगवान भोलेनाथ के आंसुओं से धरती पर उत्पन्न हुआ था। तो आपको क्या करना है, आपको 4 सितंबर 2023 के दिन एक रुद्राक्ष की माला खरीदना है। रुद्राक्ष की माला खरीद लीजिए। आप लोगों को एक लोटा जल लेना है और भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाकर के एक लोटा जल शिवलिंग पर अर्पित करना है। रुद्राक्ष को आपको शिवलिंग से छुड़ाना है और अपने घर के पूजा घर पर लाकर के स्थापित कर देना। सिर्फ इतना भर कर लीजिए। मान के चलिए भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा सदैव आपके घर पर बनी रहेंगी। आपके घर पर हर लोग स्वस्थ रहेंगे, कुछ तो फुर्सत रहेंगे, कोई भी बीमारी आपके घर के लोगों को परेशान नहीं कर पाएगी। और मान के चलिए दोस्तों, आपके घर की बरकत भी होगी इस उपाय को करने के बाद, क्योंकि रुद्राक्ष भगवान भोलेनाथ को बहुत ही ज्यादा प्रिय है। तो ये उपाय करना मत बोलिएगा। आप जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं वो आपके शत्रुओं से आपको बचाएगा। दोस्तों, मान लीजिए आपके लाखों शत्रुओं हैं जो आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। आप ये बात जानते हैं कि जैसे ही आपका शत्रु मौका पाएगा वो जरूर आपको हानि पहुंचाएगा। तो आपको क्या करना है, देखिए 4 सितंबर 2023 के दिन आपको नहाना धोना है। नहाने धोने के बाद एक लोटा जल दीजिए। किसी भी पूजा करते हैं, छोटा सा त्रिशूल खरीद लीजिए, 40-50 रुपए का त्रिशूल आपको मिल जाएगा। इसी त्रिशूल को लेकर के अब भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाइए, शिवलिंग पर एक लोटा जल अर्पित कीजिए। एक लोटा जल अर्पित करने के बाद इस त्रिशूल को आपको शिवलिंग से छुड़ाना है और अपने घर पर आना है, पूजा घर पर स्थापित कर देना। सिर्फ इतना उपाय है आपको 4 सितंबर 2023 के दिन करना है। दोस्तों, आपके लाखों शत्रुओं के खिलाफ खड़े हो वो आपका एक बार भी नहीं तोड़ पाएंगे, क्योंकि हम आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं, भगवान भोलेनाथ अगर किसी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दे उस व्यक्ति का साक्षात्कार भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और ये उपाय अगर आपने कर लिया तो आप हमेशा सुरक्षित रहेंगी। भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद सदैव आप पे और आपके परिवार पर बना रहेगा। तो ये उपाय करना मत बोलिएगा। दोस्तों, अभी तक हमने आपको जितनी भी जानकारी दी है वो शब्द से पुराण से दिए, इसलिए अभी तक आपने विधायक नहीं किया है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जय महाकाल।